कोरोना पर जीत का जस्न मना रहा चीन मांस के साथ धडले से बिक्र है चमगादड एक तरफ कोरोना वाइरस के कहर से पूरी दुनिया जूज रही है तो वही चीन में इस महमारी पर जीत का जस्न मना जा रहा है एक बार फिर लोग खरगोस और बतक का मांस खाने लगे हैं यही नहीं चीन में चमगादरों की बिक्री धडलले से सुरू हो गई है यह वही चीन है जिसकी वुहान सहर से खतरनाक संक्रमन निकल कर पूरी दुनिया में फैल गया था माना जाता है कि चमगादर के रास्ते ही कोरोना वाइरस इंसान के सरीर में घुज गया था मेडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सनिवार को चीन में कोरोना वाइरस पर जीत का जस्न मनाय गया इस दोरान कुत्ते, बिल्ली, खरगोस और बतक के मांस की बिकरी सुरू हो गई और आपको बता दे हर तरफ मरे हुए जानवरों के अवसेस पड़े हुए नजर आए इस जस्न के लिए चीन में बहत गंदे मीट मार्केट को दुबारा से खोल दिया गया तीन महने पहले वुहान में इसी तरह की एक मीट मार्केट से कोरोना वाइरस के फैलने की बात कही गई थी और आपको बता दें कि चीन के इस गलती का खाम्याजा आज दुनिया के तीन अरब लोग भुगत रहे हैं इस महामारी से दुनिया भर में अब तक 34,000 लोग मारे जा चुके हैं और अब तक 7,23,434 लोग संक्रमित हैं विश्य सग्यों ने चेतावनी दी है कि कोरोना वाइरस से आने वाले समय में लाखों लोगों की मौत हो सकती है दर्चिन पचिन चीन में गोईलिन इलाके में हजारों लोग मीट मार्केट पहुँच चुके हैं वहाँ खुले में बिक रहे मांस और जिंदा जानवरों को धडल्ले से खरिदा जा रहा है और वहीं दूसरी और बजारों में पिंजडे में विभिन प्रजातियों के जानवर रखे गए हैं और उन्हें धडलले से बेचा जा रहा है चीनी बजार में अभी चमगादलों की बेचने का सिलसला जारी है एक अन्हे बजार में चमगादर, बिच्चु और अन्हे जानवरों को बेच रहे हैं गवर्तलब है कि चीन ने देजभर में जारी लॉकडाउन को हटा लिया है यहां सरकार लोगों को प्रुचाहित कर रही है कि वो बजार जाकर समान खरीदे और अर्थ विवस्ता को गती दे गोईलिन के छेतर में लोगों की भारी भीड जुड़ गई है यहां बड़ी मार्केट में लोग कुत्ते और बिल्ली का मांस खरीद रहे है यहां पर प्रसासन ने लोगों को संदेश दिया है कि स्थिती नियंत्रित है और अब लोग दोबारा से अपना नॉर्मल जीवन जी सकते हैं हलाकि अब वहां पर सुरक्षा बलो के तैनाती कर दी गई है ताकि कोई तस्वीर ना ले सके और वह तस्वीर सोशल मीडिया पर वारल ना हो सके आपको हमारी यह रिपोर्ट कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं लाइक और शेयर करना ना भूलें इंडिया न्यूज वारलिग रिपोर्ट